Hello dosto, मैं हूं आपकी होस्ट कल्पना झा और आप देख रहे हैं YouTube channel Mr. Jha and Mrs. Jha. आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं एक नई रेसिपी। Marie_gold biscuit से हम तैयार करेंगे mithai. यह mithai आप यकीन मानिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही झटपट तैयार होता है और सबसे ताज्जुब बात है कि यह बिना Gas जलाए हम यह mithai तैयार करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि बिना Gas जलाए कैसे हम mithai तैयार करेंगे, तो चलिए देखते हैं हम यह mithai कैसे बिना Gas जलाए तैयार करते हैं। अब इसके लिए हमें biscuit की आवश्यकता पड़ेगी, तो हमने दो पैकेट तक biscuit ले लिया है और उसे हम छोटा-छोटा तोड़ के मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे और कोई भी छन्नी से इसे छान लेंगे। छान हम इसलिए लेंगे कि कोई भी मोटा सा टुकड़ा रहेगा तो वह निकल आएगा और हम बिना Gas जलाए बना रहे हैं तो इसके लिए हमें छानने की तो ज़्यादा ही आवश्यकता है। और जैसे कि हमने आपसे बोला था कि हम यह घर के चीज़ों से ही बनाएंगे और बिल्कुल मेहनत नहीं लगेगा, तो आप देख रहे हैं कि हमने biscuit का इस्तेमाल किया है और जो हमारा दूध रहता है वह हम थोड़ा-थोड़ा इसमें डालेंगे, क्योंकि biscuit जो रहता है कभी-कभी क्या होता है, अगर हम ज़्यादा सा डाल देंगे तो हमारा biscuit जो है वह गल सा जाएगा, तो उसका डो नहीं तैयार हो पाएगा। इसका हमें डो तैयार करना है क्योंकि हम mithai बना रहे हैं biscuit का, तो इसके लिए हम थोड़ा-थोड़ा, आप देख सकते हैं हमने थोड़ा-थोड़ा दूध डाला है और उसका देखिए हम करक सा डो तैयार कर लेंगे। अब हमारा डो जब तैयार हो जाएगा तो उसमें हम हल्का सा घी लगा लेंगे हाथ पे और फिर डो के ऊपर हाथ को फेर लेंगे। और हमने डो को तोड़ लिया है दो हिस्से में। अब हम इसको चॉकलेट फ्लेवर का एक डालेंगे और एक सादा सा रहेगा हमारा। इसमें हमने कोकोआ पाउडर डाला है और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाला है, इसे भी हमने मिक्सर में दरदरा सा पीस लिया था। अगर आपके पास कोकोआ पाउडर ना हो तो आप हर्शीज़ का जो सिरप रहता है वह भी डाल सकते हैं। और जब यह भी डो तैयार हो जाएगा तो आप देख सकते हैं हमने बटर पेपर को फैला लिया है और बटर पेपर को फैला के इसे हम लंबा सा बेलेंगे बेलन से, ना ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना ज़्यादा पतला बेलेंगे। और बेल के अगर आप चाहें तो इसको चारों साइड से आप कट कर सकते हैं, हम कट नहीं कर रहे हैं, उसे हम ऐसे ही रख रहे हैं हाथ से दबा के। और जो हमारा सादा सा डो रखा था biscuit का, उसे आप देख सकते हैं हमने जितना बड़ा हमने बेल के लिया है उतना ही बड़ा हमने उसका डो कर लिया है लंबा सा। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे, धीरे-धीरे बटर पेपर को हम फोल्ड करेंगे, क्योंकि यह biscuit से हमने तैयार किया है। अगर हम biscuit को दबाएंगे तो अभी वह बहुत ही नरम सा है तो टूटने का डर है, तो इसके लिए हम बटर पेपर के सहायता से इसे हम फोल्ड कर रहे हैं।
और फोल्ड करके इसे हम थोड़ा सा हाथ के सहायता से चारों तरफ से दाब लेंगे। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर जो हमारा तिल रहता है वह भी लगा सकते हैं, लेकिन हमने क्या किया है, ड्राई फ्रूट ही जो हमने थोड़ा सा बचा लिया था हम वही ऊपर से लगा रहे हैं। या ड्राई फ्रूट लगाने से भी बहुत ही टेस्टी सा लगता है खाने में। अब आप समझ गए होंगे कि हमने क्यों बोला था बिना Gas जलाए हम मिठाई तैयार करेंगे। अगर आप चाहें तो वह तिल भी लगा सकते हैं। हमने ड्राई फ्रूट ही अच्छे से फैला लिया है और उसी पेपर में हम क्या करेंगे, इसे फोल्ड करके आधा से एक घंटा के लिए फ्रिज में रख देंगे। चारों तरफ से इसका किनारा सब हम बांध लेंगे। उससे क्या होगा, यह मिठाई जो है कुछ ज़्यादा अच्छे से कड़क सा हो जाएगा। अभी वह नरम है। आधे से एक घंटे बाद अब हमने फ्रिज से biscuit को निकाल लिया है। अब आप देख सकते हैं यह biscuit जो है कितना कड़क सा हो गया है। अब इसे हम बटर पेपर से निकाल लेंगे। अब इसे चाहे आप थाली पे रख लीजिए, नहीं तो जो भाजी काटने वाला रहता है उसके ऊपर रख लीजिए, क्योंकि यह हमने biscuit से तैयार किया है मिठाई, तो थोड़ा कटने में इसको जगह जो है वो परफेक्ट सा चाहिए है। परफेक्ट सा जगह नहीं रहेगा तो यह कटने में अच्छा सा पीस नहीं तैयार हो पाएगा। तो इसे हम थाली पे कट कर रहे हैं। अब आप देख सकते हैं यह अंदर से और बाहर से एक जैसे ही है। अब हमारा biscuit वाला मिठाई सर्व करने के लिए तैयार है। आपको हमारी यह रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें और अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।